नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कवर करेंगे kah vs dpr की टीमों के बीच में जो byju's assam t20 league का मैच नंबर 17 खेला जाएगा उसके बारे में। अगर बात की जाए दोनों टीमों की तो dpr की टीम है इस मुकाबले में स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी kah के कंपैरिजन में। तो dpr की टीम को आप अपनी फेवरेट टीम मानकर अपनी फैंटेसी की टीम है वो क्रिएट करके चल सकते हो। वहीं इस वीडियो में देखेंगे कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, क्या रहेगी आपके लिए बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस। और इस वीडियो के एंड में बनाएंगे स्मॉल लीग की एक विनिंग टीम। तो वीडियो रहेगी काफ़ी इंपॉर्टेंट, वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी इस मुकाबले की फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ साथ जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें रहेंगी वो भी आफ्टर लाइनअप आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं दोस्तों एनालिसिस सेक्शन में। तो यह मुकाबला आमीन गयोन क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी में खेला जाएगा। अगर बात की जाए पिच रिपोर्ट की तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया। वे साथ साथ देखोगे तो इस वेन्यू के ऊपर एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो स्पिनर गेंदबाजों को मिलता है। वहीं बात की जाए इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवरेज स्कोर की तो 130 व 140 के अराउंड आप अपना ओवरेज स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवरेज स्कोर अब बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी kah की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी kah की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो इस टीम ने सीजन 5 मुकाबले खेले, अपने 4 मुकाबले वो लॉस करके आ रही है, वहीं केवल एक मुकाबला है वो वोन करके आ रही है। और kah की टीम का बैटिंग ऑर्डर है वो बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहता है। लास्ट मुकाबले में देखो तो इस टीम की तरफ से जीतू अली ओपन करवाने के लिए केवल एक बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 2 रन बनाए। उससे पहले भी देखो तो प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आते कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकते हैं, तो जीएल में जरूर से कवर करके चला। नहीर नहर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में ओपन करवाती हुए 32 बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में नंबर 3 पे बैटिंग करवाने के लिए 23 रन की इनिंग खेली। एक और अच्छा प्रदर्शन आपको कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, एक और इस पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। निहिर देखा की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में 24 रन की इनिंग खेली, उससे पहले देखो तो प्रदर्शन अब वो बहुत ज्यादा फ्लॉप रहा है, तो एक रिस्क की पिक रहेगी। बाकी जीएल में आप जरूर से ट्राई करके चल सकते हो, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आते हैं। कुणाल सेकिया की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में नंबर 4 पे बैटिंग करवाने के लिए केवल 1 रन बनाया, उससे पहले भी देखो प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा है और इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर भी नीचे रहेगा, तो एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क आप काफी आसानी से ले सकते हो।
रोमारियो शर्मा लास्ट मुकाबले में नंबर पाँच पे बैटिंग कराने के लिए, लेकिन उससे पहले कई मुकाबले में देखो तो ओपन करवाने के लिए भी आ चुकी है। लास्ट मुकाबले में चौबीस बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में तैंतीस और उससे पहले एक मुकाबले में चौवालीस रन की इनिंग खेल के दी। तो रोमारियो शर्मा आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी इस टीम की तरफ से, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। आकाश सेना गुप्ता की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में सत्ताईस बनाए, चार ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाल के दिए। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में अपना खाता भी नहीं खोल पाए, दो सॉरी गाइस तीन ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला। लेकिन उससे पहले एक मुकाबले में दो विकेट और एक मुकाबले में एक विकेट निकाल के दे चुके हैं। आकाश सेना गुप्ता आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डालती हुई नजर आ जाएंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। रोशन आलम की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में कम बैक किया, चार ओवर की बॉलिंग डाली, बत्तीस रन खर्च किए, विकेट नहीं मिला। लेकिन उससे पहले इनका प्रदर्शन देखो तो दो मुकाबले में दो दो विकेट, एक मुकाबले में चार विकेट और एक मुकाबले में तीन विकेट निकाल के दे चुकी है। और रोशन आलम आपको कन्फर्म चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे और एक मस्ट है पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। कुणाल शर्मा की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में विकेटलेस रहे, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट और उससे पहले एक मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। तो कुणाल शर्मा आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। एक और इस पिक रहेगी, चाहो तो कवर करके चल सकते हो, बाकी जीएल में जरूर से कवर करके चला। प्रसिद्ध रोए की बात की जाए तो लास्ट के वाले मुकाबले में एक विकेट निकाला, सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट, उससे पहले वाले दोनों मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दिया। प्रसिद्ध रॉय भी आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला। भार्गव की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में प्ले करने के लिए बैटिंग का मौका नहीं मिला, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, सोलह रन खर्च के एक विकेट निकाला। और उससे पहले भी देखो तो दोस्तों टी टेन में इनका प्रदर्शन काफ़ी लाजवाब रह चुका है, तो एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला। जाहिद जमान को आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, बाकी ये भी हर मुकाबले में आपको तीन ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे, तो जीएल के एक कॉम्बिनेशन में चाहो तो ट्राई करके चल सकती हो। बाकी इस टीम की तरफ से बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल पचास लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी dpr की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम ने इस सीजन पांच मुकाबले खेले, तीन मुकाबले वॉन करके आ रही है, दो मुकाबले है वो लॉस करके आ रही है। और इस टीम की तरफ से लास्ट मुकाबले में आपको टॉप ऑर्डर में चेंजेस देखने को मिला। शिवम मित्तल वो ओपन करवाने के लिए पंद्रह बनाए, उससे पहले भी देखो तो प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा है। ओवरऑल t20 में देखो तो बैटिंग औसत भी पच्चीस का रहता है, एक ओवरेज भी रहेगी, आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे, चाहो तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। संदीप पॉल मजुमदार आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं, लास्ट मुकाबले में सत्रह बनाए और स्टार्टिंग के दो मुकाबले में अपना खाता भी नहीं खोल पाए, तो एक रिस्क की पिक रही। बाकी जीएल में चाहो तो इस प्लेयर को आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। स्वरूपम की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में नौ बनाए, चार ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में एक बनाए, एक ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला और अपने फर्स्ट मुकाबले में भी एक विकेट निकाल के दिया। तो स्वरूपम है वो आपके लिए एक ओवरेज पिक रहेगी, बैट और बॉल दोनों करवा के देंगे, जरूर से कवर करके चलना। बाकी जीएल में चाहो तो स्वरूप को आप वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। राशिद दीपक की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग में चौबीस, दो ओवर की बॉलिंग डालती हुई एक विकेट, सेकंड लास्ट मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग डालती हुई एक विकेट और थर्ड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में दो बनाए, तीन दो ओवर की बॉलिंग डाली, तेरह रन करके विकेट नहीं मिला।
रोशबिक दीपक है वो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, बैट और बॉल दोनों करवा के देंगे, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, तो जरूर से कवर करके इतना। वहीं बात की जाए नीबर डेका की तो फॉर्म है वो इतनी अच्छी नहीं चली है, बाकी थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर भी नीचे रहेगा, बाकी जीएल में चाहो तो जरूर से कवर करके चल सकते हो। नासिर उल्ला की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में इकतीस, सेकंड लास्ट मुकाबले में पंद्रह रन, उससे पहले भी प्रदर्शन ठीक ठाक रहा है। हर मुकाबले में आपको एक और इसका प्रदर्शन कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, एक और इस पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। निपन डेका की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबले में तीन तीन विकेट निकाल के दिए, उससे पहले भी एक मुकाबले में तीन विकेट और दो मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दे चुकी है। ये आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे, तो निपन डेका आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। टोली की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबले में एक एक ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला, अप-, लेकिन अपने फर्स्ट मुकाबले में तीन ओवर की बॉलिंग डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए, तो एक और इस पिक रहेगी, चाहो तो कवर करके चल सकते हो, बाकी जीएल में जरूर से कवर करके चला। अमन छेत्री की बात की जाए तो अभी तक तीन मुकाबले खेले, दो मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दिए, एक मुकाबले में विकेट लस रहे हैं और आपको ये भी तीन से चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे, तो अमन छेत्री आपके लिए एक और इस पिक रहेगी, जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। आबिर चक्रवर्ती की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में एक विकेट निकाला, सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस और थर्ड लास्ट मुकाबले में एक विकेट और अपने फर्स्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो आबिर चक्रवर्ती आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे, कि इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से कवर करके चला। सैन लोगन की बात की जाए तो एक रिस्की पिक आपके लिए ये रहेगी, लेकिन हर मुकाबले में आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, कभी भी गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकती है, तो जीएल में जरूर से कवर करके चला। बाकी इस टीम की तरफ से बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिल जाएंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। यह तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस, और अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे विकेट सेक्शन में, तीन प्लेयर है, तीनों के तीनों प्लेयर आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। कुणाल सेकी आपको नंबर चार या नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन इस सीजन देखो तो फॉर्म है वो बहुत ज्यादा फ्लॉप चली है, तो एक रिस्की पिक रहेगी, ड्रॉप करने का रिस्क आप ले सकते हो। बाकी ये कभी भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के दे सकते हैं, तो जीएल में जरूर से कवर करके चला। नासिर उल्ला की बात की जाए तो हर मुकाबले में आपको एक और का प्रदर्शन कंटिन्यू करवा के दे रहे, एक और पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। संदीप पॉल मजुमदार आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे, लास्ट मुकाबले में सत्रह बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में अपना खाता भी नहीं खोल पाए और थर्ड लास्ट मुकाबले में भी अपना खाता नहीं खोल पाए। फॉर्म है वो बहुत ज्यादा फ्लॉप चलिए, बाकी ये आपको ओपन करवा के दे रहे हैं, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकते हैं, तो संदीप पॉल मजुमदार को आप जीएल में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए तो रोमारियो शर्मा आपको नंबर चार पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, फॉर्म है वो काफी लाजवाब चलिए, आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। नाहिर देखा हो गया, साथ साथ शिवम मुत्तल हो गया, दोनों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के दे रहे हैं, लेकिन दोनों की फॉर्म है वो बहुत ज्यादा फ्लॉप चलिए। बाकी इन दोनों प्लेयर को आप जीएल के एक एक कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए निबर डेका की तो इनका भी प्रदर्शन ठीक ठाक इस सीजन रहा है, एक और पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए निहर नाहर की तो इनका भी प्रदर्शन ठीक ठाक रहा है, हर मुकाबले में आपको ट्वेंटी प्लस रन करवा के दे रहे हैं, तो दोनों प्लेयरों को आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो।
वहीं बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन में, स्वरूप पुरकासियत है, ये आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस आपको बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में बैटिंग में नौ बनाए, साथ साथ चार ओवर की बॉलिंग डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए, तो आपके लिए मस्ट have pick रहेगी, जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। दानिश अहमद लास्ट मुकाबले में नहीं खेले थे, लेकिन ये भी आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। अगर आपको इस मुकाबले में अवेलेबल मिलते हैं तो आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। आकाश सेना गुप्ता भी हर मुकाबले में आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं और जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो अच्छी खासी बैटिंग भी करवा के देते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके आकाश गुप्ता को आप, सेना गुप्ता को आप चाहो तो जीएल में वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। अमन छेत्री आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, बाकी ये आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे तो जीएल में जरूर से कवर करके चला। जीतू अली लास्ट मुकाबले में ओपन करवाने के लिए, लेकिन फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा फ्लॉप चले, तो आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफ़ी आसानी से ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बात कीजिए तो दोस्तों आपको हर मीनिंग में देखो तो यहाँ पर कम से कम है वो छः से सात विकेट है वो जरूर से गिरते हुए नजर आ रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर है वो आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। बाकी इन्हीं प्लेयर से आप समोली गोरा के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। निपन देखा है, साथ साथ यहाँ पे रोशन आलम हो गया, दोनों आपके लिए मस्ट पिक रहेगी। दोनों प्लेयरों को आप अपनी टीम में कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। दोनों आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं और अच्छे विकेट हर मुकाबले में आपको निकालते हुए नजर आ रहे हैं। आबिर चक्रवर्ती भी आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं। मोस्टली मुकाबले में देखो तो दो या एक विकेट आपको जरूर से निकाल के दे रहे हैं, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। कुणाल शर्मा आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। विकास छेत्री की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में अवेलेबल नहीं मिले थे, लेकिन इस मुकाबले में आपको डेफिनेटली अवेलेबल मिलेंगे और कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। फॉर्म काफी लाजवाब चलिए, एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। परीक्षित रॉय ने इस सीजन चार मुकाबले खेले और चार मुकाबलों में देखोगे तो पांच विकेट निकाल के दे चुके हैं, तो ये भी आपके लिए एक मस्ट है पिक रहेगी। ये भी आपको तीन से चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो जरूर से कवर करके चलना। जट जवान हो गया, साथ साथ आर दीपक हो गया, दोनों आपके लिए रिस्की पिक रहेगी। दोनों प्लेयरों को आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम आपके लिए, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो रोशन आलम को फिलहाल के लिए अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चलाऊं, वही आकाश सेना गुप्ता है उस प्लेयर को वाइस कैप्टन ट्राई करके चलाऊं। अगर दोस्तों इस मुकाबले में दानिश अहमद खेलते हैं तो दानिश अहमद को भी आप वीसी ट्राई करके चल सकते हो। निपन देखा भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की इस मुकाबले में एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। वही दोस्तों चाहो तो रोमारियो शर्मा को भी इस मुकाबले में समोरियोरा में आप वीसी ट्राई करके चल सकते हो, ये आपको एक बड़ी इनिंग खेलते हुए नजर आ सकती हैं। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आफ्टर टॉस वाले लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट से सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।